हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में केमिस्ट्री का एक टॉपिक है धातु अधातु, Metal और Non Metal, इससे रिलेटेड हम टॉप 50 क्वेश्चन करेंगे जो कि आपकी परीक्षाओं में बारह पूछे जाते हैं और आग-, आगामी परीक्षा में आने की बहुत ज़्यादा संभावना है। स्पेशली आप रेलवे ग्रुप डी, जेई की और टेक्नीशियन की तैयारी आप कर रहे हैं, एनटीपीसी की तैयारी कर रहे हैं, ssc की आप तैयारी कर रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा और इन सवालों को नोट जरूर बना लीजिएगा। चलिए बिना किसी देरी के सवालों की शुरुआत हम करते हैं। फ्रेंड, पहला क्वेश्चन है, लोहे को कठोर और मजबूत बनाने के लिए निम्नलिखित में से लोहे में क्या मिलाया जाता है? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है वो है कार्बन, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, निम्न में से कौन आघातवर्धनीय नहीं है? तो फ्रेंड्स, जो आघातवर्धनीय जो भी धातु जो होती है हमारी, Metal जो होते हैं वो हमारे आघातवर्धनीय होते हैं और Non Metal हमारे आघातवर्धनीय नहीं होते, वो टूट जाते हैं। तो राइट आंसर होगा हमारा ग्रेफाइट, क्योंकि ग्रेफाइट हमारा क्या है, धातु तो है नहीं, एक अधातु है हमारी, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे जल से तीव्र अभिक्रिया करती है? तो ठंडे जल के साथ बहुत तेजी से अभिक्रिया करती है, तो वो है आपकी पोटेशियम, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु उच्च तापमान पर भी ऑक्सीजन के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है? तो फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है वो है आपकी चांदी, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, अधातुओं में आमतौर पर सबसे बाहरी कोश में इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो फ्रेंड, इस क्वेश्चन का जवाब देने के लिए आपको मेरी एक वीडियो देखनी पड़ेगी, मेंडलीव की आवर्त सारणी, आधुनिक आवर्त सारणी के ऊपर निचोड़ मैंने डाला है, टॉप 65 क्वेश्चन मैंने बना के वीडियो डाल दी है मैंने। अगर आपने नहीं देखी तो वीडियो जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि इस टाइप के सवाल बहुत पूछे जाते हैं एग्जाम के अंदर। तो इसका राइट आंसर है वो है 5, 6, 7 या 8। लेकिन अगर क्वेश्चन यहाँ पूछ लेगा धातुओं, अगर Metal पूछ लेगा तो Metal के जो बाह्य कोश होते हैं उनमें एक या दो, एक दो या तीन इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो ये भी आपको याद रखना है, ठीक है ना। ये होगा Metal के केस में, धातु के केस में, ठीक है ना। अगला सवाल है, सामान्य धातुओं को उनकी घटती अभिक्रियाशीलता के क्रम में व्यवस्थित करने के रूप में जाना जाता है। तो क्या जाना जाता है? इसको बोला जाता है गतिविधि श्रृंखला। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु ठंडे या गर्म जल के साथ प्रतिक्रिया नहीं करती है? नहीं ठंडे जल के साथ रिएक्शन करेगा ना गर्म जल के साथ रिएक्शन करेगा, तो ऐसी है आपकी एल्यूमिनियम। इसलिए जो डब्बा बंद जो फूड पैकेज वगैरह होता है उसमें एल्यूमिनियम का बहुत ज़्यादा उपयोग किया जाता है। आपने देखा होगा ना, जो कोल्ड ड्रिंक वगैरह आती है, एल्यूमिनियम टीन आते हैं, उसमें एल्यूमिनियम ही होती है वो। अगला सवाल है, कार्बन के उपयोग द्वारा अपचयन करके निम्न धातुओं में से किसको प्राप्त नहीं किया जा सकता है? नहीं किया जाता है तो लोहे को भी किया जा सकता है, तांबे को भी किया जा सकता है, जस्ता को भी किया जा सकता है, लेकिन सोडियम को नहीं किया जा सकता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसे पुलों, लोहे के जंग और धातुओं से बनी वस्तुओं को नुकसान पहुंचाता है? तो सब जानते हैं फ्रेंड, जो पुल वगैरह होते हैं लोहे के होते हैं, इनमें क्या लग जाती है, इनमें जंग लग जाता है, संक्षारण हो जाता है इनका। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सी धातु सबसे अधिक आघातवर्धनीय है? अब देखिए ये चारों ही हमारे Metal ऑप्शन में, लेकिन सबसे ज़्यादा कौन सी होती है? ऑप्शन अकॉर्डिंग हम जाएंगे तो हम जाएंगे सिल्वर पे, ऑप्शन नंबर सी। और अगर ऑप्शन हमको सोना दिया होता, गोल्ड दिया होता, तो हम आंसर गोल्ड पे लगाते हैं, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक धातु और अधातु दोनों के रूप में कार्य नहीं करता है? यानी मेटल Non Metal के रूप में कार्य नहीं करता है तो जाहिर सी बात वो मेटल होगा हमारा या Non Metal होगा। तो बिस्मथ हमारा क्या है, मेटल है। और बाकी देखिए बोरॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक क्या है, ये हमारे सेमीकंडक्टर हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी धातु केरोसिन तेल में संग्रहित की जाती है? ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल है आपके लिए। तो केरोसिन तेल में जो धातु रखी जाती है वो है आपकी सोडियम। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा प्रतिक्रियाशील होता है, अगर उसको आप पानी डालेंगे तो बम जैसी फटती है ये। अगला सवाल है, एक मिश्र धातु किसका एक उदाहरण होता है? तो फ्रेंड जो मिश्र धातु होती है हमारी, ये ठोस विलयन का उदाहरण होता है, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, परमाणु क्रमांक चौदह वाला तत्व जो कठोर होता है, अम्लीय ऑक्साइड और एक सहसंयोजक हैलाइड बनाता है, निम्नलिखित में किस श्रेणी का तत्व है? फ्रेंड परमाणु क्रमांक चौदह किसका होता है? मैंने आपको कल बताया था, वो होता है आपका सिलिकॉन का। राइट आंसर होगा हमारा सिलिकॉन। और सिलिकॉन हमारी क्या है, एक टाइप की उपधातु है, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, न्यूनतम ऊष्मा चालकता वाले धातु की पहचान करें, तो वो आपका क्या है, वो आपका पारा है, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा गुण अधातुओं में नहीं होता है? अधातुओं में नहीं होता, Non Metal में ये गुण नहीं पाया जाता है। कौन सी प्रॉपर्टी? देखिए तन्यता ये नहीं होती है, आघातवर्धनीय मैंने अभी आपको बताया था, ये सब किन में होता है, इनमें ये मेटल में होता है। अनुनाद ये भी मेटल में होता है, इनमें सब इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी। ये तीनों ही गुण अधातुओं में नहीं होते, तो किसमें होते हैं? ये मेटल में होते हैं, धातुओं में होते हैं, आपको याद रखना है। अगला सवाल है, वह पदार्थ जो रासायनिक अभिक्रिया द्वारा सरल पदार्थों में विघटित नहीं किया जा सकता है कहलाता है। तो फ्रेंड वो क्या कहलाता है हमारा? वो हमारा कहलाता है तत्व, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, कौन सी अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है? Non Metal, तो वो है हमारी ब्रोमीन, ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस मिश्र धातु में पारा अपने किसी घटक के रूप में होता है? तो फ्रेंड जब भी आपको ऐसा सवाल मिले ना तो आप एक ऑप्शन देना जिसमें लिखा होगा अमलगम, जहां अमलगम लिखा होगा वही आपका आंसर हो जाएगा। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, टेलुरियम नामक तत्व एक है धातु, अधातु या उपधातु? तो फ्रेंड जो टेलुरियम है क्या है हमारा, ये हमारा है अधातु, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, पोटेशियम की परमाणु त्रिज्या सोडियम से है, तो पोटेशियम परमाणु त्रिज्या होती है सोडियम से क्या होगी, ज़्यादा होगी, अधिक होगी। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा धात्विक तत्व जल से अधिक सघन होता है? तो जल का जो हमारा जो सघन सघनता होती है कितनी होती है, वन ग्राम प्रति मीटर क्यूब होती है। जल से ज़्यादा किसका होगा, कैल्शियम का होगा, ऑप्शन नंबर बी। इसका कितना होता है, इसका होता है वन पॉइंट फाइव फाइव। अगला सवाल है, नाइट्रोजन की आयनीकरण क्षमता होती है ऑक्सीजन के समान, ऑक्सीजन से अधिक, ऑक्सीजन से आधी, ऑक्सीजन से कम। तो फ्रेंड जो इसकी आयनीकरण क्षमता होती है वो होती है ऑक्सीजन से अधिक, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसे वैज्ञानिकों द्वारा दुनिया सबसे पतले पदार्थों के रूप में नामित किया गया है? तो सबसे पतले पदार्थ के रूप में वैज्ञानिकों द्वारा जो नामित किया गया है वो है आपका क्या, ग्रेफीन, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, एल्यूमिनोथर्मिक प्रक्रिया में एल्यूमिनियम की भूमिका होती है। तो फ्रेंड्स एल्यूमिनोथर्मिक प्रक्रिया, इसमें एल्यूमिनियम क्या है, एक अपचायक के रूप में कार्य करता है। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, कौन सी क्षारीय धातु आकार में सबसे छोटी होती है? रूबिडियम, लिथियम, रूबिडियम या सोडियम? तो फ्रेंड्स सबसे छोटी जो होती है वो होता है लिथियम, ऑप्शन नंबर तीन। उसका एटॉमिक नंबर कितना होता है? तीन। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा द्विपरमाणुक है? तो फ्रेंड्स जो द्विपरमाणुक होता है आपका वो है फ्लोरीन, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सी अधातु विद्युत की सुचालक है? अधातु भी है लेकिन विद्युत सुचालक है, तो इसका राइट आंसर होगा हमारा ग्रेफाइट, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, लैंथेनाइड्स और एक्टिनाइड्स को भी कहा जाता है, तो ये होते हैं हमारे आंतरिक संक्रमण तत्व, ऑप्शन नंबर सी। और संक्रमण तत्व कौन से होते हैं? जब मैंने कल आपको avart sarani पढ़ाई तो उसे बताया था, जो ग्रुप डी के जो हमारे जो एलिमेंट होते हैं, जैसे इसमें लोहा वगैरह आता है, लोहा, कॉपर, जिंक, ये सब हमारे संक्रमण तत्व होते हैं, क्योंकि इनके बाह्य कोश के दो सेल जो होते हैं अपूर्ण होते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा बहुपरमाणुक है? बहुपरमाणुक अगर आपसे क्वेश्चन पूछेगा तो आंसर लगाएंगे आप गंधक, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, पीतल मिश्रण है, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पीतल किसका मिश्रण होता है? ये होता है कॉपर और जिंक का। तो इसमें देखिए परसेंटेज वाइज क्वेश्चन आपसे पूछा गया है। तो पीतल जो होता है उसमें जिंक होता है तीस परसेंट और कॉपर होता है सत्तर परसेंट। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन लेड का अयस्क है? तो फ्रेंड जो लेड है इसका अयस्क है आपका गैलेना, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, वे तत्व जिनमें धातुओं और अधातुओं के बीच मध्यवर्ती गुण होते हैं उपधातु कहलाते हैं। निम्नलिखित में से किसे उपधातु के रूप में जाना जाता है? तो फ्रेंड्स कार्बन तो आपका धातु है, अधातु में आ जाता है, तांबा भी, आयोडीन भी, लेकिन जर्मेनियम आपका है क्या? ये सेमीकंडक्टर है आपका, उपधातु है आपका, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा एक अलौह धात्विक खनिज नहीं है? अलौह धात्विक खनिज नहीं है, वो है आपका अभ्रक, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, इस्पात को कठोरीकृत करने के लिए किस रासायनिक तत्व की आवश्यकता होती है? अब यहाँ बात इस्पात की हो रही है, इससे पहले हमने सवाल पढ़ा था, बोला था लोहे, लोहे कठोर करने के लिए हम उसमें कार्बन मिला देते हैं, तो इस्पात में हम क्या मिलाते हैं? इस्पात में मिलाते हैं मैग्नीज, ऑप्शन नंबर ए। अगला सवाल है, संक्षारण एवं जंग लगने से बचाने के लिए लोहे पर किए जाने वाले विद्युतीय लेपन में किस धातु का उपयोग किया जाता है? इसको बोलते हैं आप जस्तीकरण, गैल्वेनाइजेशन। इसमें किसका उपयोग होता है? इसमें जिंक का उपयोग होता है। राइट आंसर होगा हमारा जस्ता या जिंक, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन थोरियम का अयस्क है? तो फ्रेंड थोरियम का जो अयस्क है वो आपका मोनाजाइट है, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, प्रकृति में पाए जाने वाले धातु के यौगिक को कहा जाता है। तो जो धातु के यौगिक होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है? उनको हम खनिज कहते हैं, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, धातुओं को पतले तारों में खींचे जाने की क्षमता कहलाती है। तो धातु जो हम पतले चादरों में खींच लेते हैं वो है आपकी क्या? तन्यता। और सबसे ज़्यादा तन्यता किसकी होती है? वो होती है सोने की, गोल्ड की, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा सामान्यतः अधातुओं का गुण नहीं है? अधातु का गुण नहीं है। चालक, धूमिल मंद, भंगुर या हल्के पदार्थ। तो अधातु क्या होते हैं? जो धूमिल मंद होते हैं, ये तो सही है, भंगुर भी होते हैं, हल्के पदार्थ भी होते हैं, चालक ऐसा हम नहीं कह सकते इसको। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, एल्यूमिनियम की सतह पर एल्यूमिनियम ऑक्साइड की एक मोटी परत बनाने की प्रक्रिया को कहा जाता है ताकि इसे जंग से बचाया जा सके। तो उसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं एनोडीकरण, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन अधात्विक खनिज का उदाहरण है? अधात्विक खनिज का उदाहरण आप खुद देखिए, आप ऑप्शन हेमेटाइट लोहे का अयस्क है, पाइराइट, बॉक्साइट, ये क्या धात्विक खनिज है हमारा। लेकिन चूना पत्थर क्या धात्विक है किसी एंगल से? चूना पत्थर किसी एंगल धात्विक नहीं है, इसका उपयोग लोग घरों में पुताते करने के लिए कर लेते हैं। राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, निम्न में से कौन सा धातु समूह इतना मृदु होता है कि इन्हें चाकू से काटा जा सकता है और इनका घनत्व तो कम और गलनांक निम्न होता है? तो सबको पता है चाकू से आसानी से काटने जो धातुएं हैं, ये एग्जाम बहुत बार पूछा जाता है सवाल को। तो आपका एक तो सोडियम है, एक आपका पोटेशियम है और एक आपका लिथियम है ऑप्शन के अकॉर्डिंग। तो राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किसका मुख्य रूप से फोटोवोल्टिक सेल बनाने में उपयोग किया जाता है? जो सोलर सेल वगैरह होते हैं आजकल बहुत ज़्यादा प्रचलन में भी है, इसमें किसका उपयोग किया जाता है? इसमें सेमीकंडक्टर का उपयोग किया जाता है, वो है आपका सिलिकॉन। तो राइट आंसर होगा हमारा सिलिकॉन, ऑप्शन नंबर ए। इसका एटॉमिक नंबर अभी बताया था हमने चौदह, ठीक है ना। अगला सवाल है, निम्न में से किस धातु में संक्षारण के कारण हरे रंग की परत बनती है? यानी कोरोनेशन के कारण हरे रंग की परत जम जाती है, तो ये आपकी जमती है कॉपर में, यानी तांबा में, ऑप्शन नंबर सी। अगला सवाल है, किस अधातु का अपर रूप एलोट्रॉप विद्युत सुचालक होता है? तो हम सब जानते हैं कार्बन के अपर रूप है हीरा और ग्रेफाइट। तो ग्रेफाइट होता है ये एलोट्रॉप है, तो ये विद्युत सुचालक होता है। हमने इससे पहले क्वेश्चन पढ़ा था, अब क्वेश्चन कैसे घुमा के इसने पूछा रेलवे ने, तो राइट आंसर होगा हमारा कार्बन का अपर रूप, ठीक है ना। अगला सवाल है, धातुओं के संबंध में इनमें से कौन सा कथन सही नहीं है? आपको सही नहीं वाला ढूंढना है, तो यानी तीन ऑप्शन सही होंगे धातु के संबंध में। सामान्यतः धातु अम्लीय ऑक्साइड बनाती है, चलो ये तो पहले ही गलत निकल गया, अम्लीय ऑक्साइड नहीं बनाती हैं, ये क्षारीय ऑक्साइड बनाती हैं। धातु के जो ऑक्साइड होते हैं, मेटल के जो ऑक्साइड होते हैं, वो बेसिक नेचर के होते हैं, क्षारीय नेचर के होते हैं। और जो Non Metal होते हैं उनके जो हमारे जो होते हैं क्या ऑक्साइड, वो हमारे एसिडिक नेचर के होते हैं, ये आपको याद रखना है। तो ये जो ये जो लाइन है ना, ये अधातुओं के लिए सत्य है, धातु के लिए सत्य नहीं है। तो राइट आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर ए, अम्लीय ऑक्साइड नहीं क्षारीय ऑक्साइड, ठीक है ना, याद रखिएगा। निम्न में से क्या उच्च तापमान पर ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया नहीं करेगा? तो कौन से नहीं करेगा भाई? यहाँ देखिए नाइक्रोम, क्या है नाइक्रोम नहीं करेगा, ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल है, सोडियम धातु के जल के साथ अभिक्रिया करने पर क्या होता है? सोडियम सब जानते हैं क्या होता है, एन और जल से हम अभिक्रिया कराएंगे इसकी, तो क्या बनेगा, two N A O H, sodium hydroxide बनेगा और हाइड्रोजन गैस निकलेगी। ठीक है, तो सोडियम हाइड्रोक्साइड बन रहा है हमारा और हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही है। तो अब देख रहे थे किस ऑप्शन में ही हाइड्रोजन गैस और सोडियम हाइड्रोक्साइड विलयन बनते हैं, ऑप्शन नंबर ए में ही दिया हुआ है। ठीक है ना। निम्न तत्वों में से अर्ध धातुओं के सही युग्म का चयन कीजिए। अर्ध धातुओं का मतलब होता है जो कंडक्टर और नॉन कंडक्टर, यानी चालक और कुचालक के बीच में पाए जाते हैं, जिनको बोलते हैं सेमी कंडक्टर, वो हमको बताना है। तो हमारे कौन से हैं, सिलिकॉन है, जर्मेनियम है, ऑप्शन नंबर सी। ठीक है ना, इन्हीं का उपयोग हम सोलर सेल बनाने में भी हम करते हैं। तो फ्रेंड यहाँ टॉप फिफ्टी क्वेश्चन समाप्त होते हैं। आई होप आप लोग वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल पहली बार चैनल सब्सक्राइब जरूर कर लेना ऐसी यूजफुल वीडियो के लिए। मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में।